इस वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे lower pcs 2019 mains की कंप्लीट strategy, कौन कौन सी बुक पढ़नी है, कौन कौन से वीडियो देखने हैं, कौन कौन सी playlist फॉलो करनी है, कैसे कैसे hindi की तैयारी करनी है, कैसे रीजनिंग करना है, कैसे मैथ करना है, किस सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस होना चाहिए, लिस्टिंग्स कौन कौन सी पढ़नी है, करंट अफेयर कहाँ से अपडेट करने हैं, सारे क्वेश्चन के इसमें जवाब दिए जाएंगे। इवन ये एक चीज़ मैं पहले क्लियर करना चाहूँगा कि वीडियोस हमारे पहले भी फ्री थे, फ्री हैं और फ्री रहेंगे। जितनी भी test series यहाँ पे आएंगी, जितनी वीकली test series दी जाएंगी, चाहे वो hindi की हो, चाहे रीजनिंग की हो, चाहे मैथ्स की हो, सारी आप लोगों के लिए वीडियो के फॉर्म में फ्री रहेगी। आप उसको लगातार चाहें तो youtube में playlist है lower pcs 2019 की mains की, उससे फॉलो कर सकते हैं। ये strategy हमारे पेड ग्रुप के स्टूडेंट्स की है, लेकिन अगर आपने पेड ग्रुप नहीं भी ज्वाइन किया तो भी कौन समस्या वाली बात नहीं है, सिर्फ आप एक दो काम कर लीजिएगा। यहाँ पे पहली चीज़ तो आपको ये हमारा Telegram study for civil services में ज्वाइन करना है। आप टेलीग्राम को इंस्टॉल कर लीजिए और at the rate study for civil services को करके आप ज्वाइन कर लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दी वहां से ज्वाइन कर लीजिए। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि आप youtube में जाके study for civil services को यहाँ पे सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले तो पहले सब्सक्राइब कर लिया, फिर यहाँ पे जो है इसको ऑल नोटिफिकेशन को टैप करके ऑल नोटिफिकेशन पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा। जब ऐसे आ जाए फिर lower pcs की mains की playlist देख लीजिए। देखिए अगर आप youtube में सर्च करेंगे lower pcs playlist study for civil services, तो ये वाली जो हमारी playlist है mains की playlist है, ठीक है। इसमें सारे वीडियो हम अपडेट करते जाएंगे, लगातार आप देखते जाइएगा। चलिए अब पेड ग्रुप की पूरी strategy डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे strategy चालू करने से पहले मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको कुछ चीज़ें। ये 100 डेज की strategy है, ठीक है। जिन लोगों ने हमारा पेड ग्रुप लिया है उन लोग सारी pdf जरूर पढ़ लीजिएगा। एट लास्ट मैं ये जरूर बोलूँगा, अगर आप वीडियो नहीं भी देख पा रहे हैं तो pdf आप सारी पढ़ लीजिएगा। pdf का लगातार करिएगा, प्लस हमारी जो कुछ समरी pdf और प्लस कुछ स्पेशल pdf होती हैं, फैक्चुअल डेटा लिस्टिंग वाली pdf, ये जरूर पढ़ लीजिएगा पेड ग्रुप वाले। इतने में लगातार अगर आप पढ़ेंगे डेली तो आपका सिलेक्शन आराम से lower pcs में हो सकता है। lower pcs में study for civil services ने प्री में 850 से ज़्यादा सिलेक्शन दिए हैं, जिसमें से हमारे पेड ग्रुप से 80 प्लस सिलेक्शन हुए हैं। पेड ग्रुप में प्री में करीबन 400 लोग थे और उसमें से 80 से ज़्यादा लोग सिलेक्ट हो चुके हैं। 20% रिजल्ट रहा है अभी तक का हाईएस्ट किसी भी एग्जाम में जो हमने ग्रुप चलाया था। अभी तक जनरली रिजल्ट जाता था 12% 15%, इस बार 20% गया है, ठीक है। और टोटल जो लोग सिर्फ फ्री वीडियो फॉलो करते थे, सिर्फ playlist फॉलो करते थे, वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा है, करीबन 770 से ज़्यादा आबादी, आबादी में है ये। लगातार अभी और भी मैसेज आ रहे हैं, जब मैं गिन पाया था उसके 2-3 दिन तक और मैसेज आते रहते। 850 से ज़्यादा सिलेक्शन दिए हैं। lower pcs के लिए अगर आप सिर्फ हमारी playlist भी फॉलो कर लेंगे तो काफ़ी सफिशियंट होगी, बशर्ते आप उसको जो अपडेट आए वो जरूर करते जाइएगा। देखिए इसमें strategy है 8 जुलाई 2020 से लेकर 15 अक्टूबर 2020 तक की है। 100 दिन के लिए अभी किसी को भी डेट नहीं पता है, इसीलिए मैं यहाँ पे ये strategy दे रहा हूँ। अगर इन केस 15 अक्टूबर से पहले यहाँ पे एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया तो क्या करिएगा, पेड ग्रुप वाले सारी pdf में आपको जो इंपॉर्टेंट वाली हैं, जो स्टैटिक वाली हैं, जो नहीं बदलनी है, वो अपडेटेड, अपडेट करके मैं दे दे रहा हूँ पेड ग्रुप में, आप उसमें देख लीजिएगा। जो लोग पेड ग्रुप वाले नहीं है उनको मैंने playlist में यहाँ पे अपडेट कर दिया है। बाकी जो एग्रीकल्चर मिनरल का डेटा अभी अपडेट करना बाकी वो आपको दे दिया जाएगा, मिसलेनियस का पापा आ जाएगा। और R O, U P P C S और U P triple S C B और इस एग्जाम के लिए भी बहुत ही ज़्यादा जरूरी होगा, वो सब सारी चीज़ें आपको playlist में अपडेट कर दी जाएंगी। डेली का चार घंटे एटलीस्ट आपको पढ़ना पड़ेगा। मैंने ये एवरेज निकाला है सारी कैलकुलेशन करने के बाद, ठीक है। जो यहाँ पे सब्जेक्ट दिए गए हैं दो सौ क्वेश्चन आने हैं टोटल मिला के। वर्किंग है, आप दिन में करते हैं जॉब, रात में करते हैं, सुबह करते हैं, दोपहर जब भी करते हैं, आप एटलीस्ट दो तीन घंटे डेली निकालिए, फिर वीकेंड पे आप ज़्यादा पढ़िए, इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। अब पेड ग्रुप में हमारे दो ग्रुप होते हैं, एक होता है मटेरियल ग्रुप जिसमें कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलता है, नोट्स मिलते हैं, कंपाइलेशन मिलता है, अपडेटेड सारी चीज़ें मिलती हैं, test series मिलती है, सारा कुछ वहीं पे कच्चा चिट्ठा बिल्कुल वहां पे रखा हुआ है। आपको सिर्फ उसको पढ़ना है। लगातार हम आपको वॉइस मैसेज देते हैं, लगातार हम आपको गाइड करते हैं। इसमें ये strategy तो है ही, एक वीकली भी आपको मैसेज मिलेगा कि कैसे कैसे और क्या क्या पढ़ना है आपको, सारी चीजें दी जाएंगी, ठीक। दूसरा ग्रुप होता है जो हमारा, वो डाउट्स और डिस्कशंस का होता है। यहाँ पे आपकी लगातार test series होती रहती हैं, test series के साथ साथ उसमें को भी, कोई भी डाउट हो वो सारी चीज़ें बताई जाती हैं, चाहे वो रीजनिंग का क्वेश्चन हो, चाहे वो मैथ का क्वेश्चन हो, चाहे वो हिंदी का क्वेश्चन हो। हर वीक हम लोग यहाँ पे टेस्ट करेंगे। रीजनिंग मैथ भैया इसको हल्के में मत ले लेना, पचास नंबर की आएगी, सॉरी पचास क्वेश्चन आएंगे, दो सौ क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन तो रीजनिंग मैथ के ही आ जाएंगे। पच्चीस परसेंट रीजनिंग मैथ है यहाँ पे घुसी हुई, समझ रहे हैं बात आप। और वो भी mains में क्या लिखा हुआ है, mains में एडवांस लेवल का आएगा। इसीलिए एक और अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए कि भैया एक रीजनिंग का UP triple S C lower PCS mains के लिए और एक मैथ्स का lower pcs mains के लिए पापा वीडियो आपके लिए आ जाएगा। हमारी टीम ने काम करना इस पर चालू कर दिया है, ठीक है। इसके सारे वीडियो हमने आपको, जो लोग पेड ग्रुप में हैं उनको वर्ड फाइल बना के दे दी है। इसका पापा वीडियो जल्दी रिलीज कर देंगे, दो तीन टॉपिक बचे हैं वो सब कंप्लीट करके, ठीक। तो इस तरह से ग्रुप चलेगा। देखिए दो चीज़ें आपको बता दूं, test series, एक तो test series हमारी वीकली चलेगी, वीकली रीजनिंग मैथ की हम लगातार करेंगे हर वीक में, उसको आप अटेम्प्ट करिए, जो ना आए पूछिए, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक चीज़ें, सब कुछ वहां समझाया जाएगा, कैसे जो है इजी वे में करें, कैसे क्या। हिंदी के लिए भी हम एक टेस्ट करेंगे, बीस क्वेश्चन देंगे वीकली, एक अगस्त से करेंगे, लेकिन इसको वीकली रीजनिंग और मैथ का अभी से चालू हो गया है, आठ जुलाई से ही चालू हो जाएगा। ये फुल लेंथ टेस्ट की डेट है, आप लोग देख लीजिए, नोट कर लीजिए। इन दिनों तक मतलब तेरह सितंबर तक आपको सारी चीज़ें जो है कंप्लीट करनी है। तेरह सितंबर को आरओ का एग्जाम है, उसके बाद ये लगातार टेस्ट होंगे। हालांकि इसके वीडियो पहले ही दे दिए जाएंगे, लेकिन ग्रुप में जो टेस्ट है वो बाद में होंगे, उसमें डिस्कशंस होंगे। जो लोग पेड ग्रुप वाले हैं वो pdf जरूर फॉलो करिएगा और पेड ग्रुप में जो इंस्ट्रक्शन दिए जाए वो फॉलो करिएगा। जो पेड ग्रुप वाले नहीं है वो सिर्फ playlist फॉलो कर लीजिएगा बस, ठीक है। तो आपको जब आपका टेस्ट हो पेड ग्रुप वाले प्लीज़ आप लोग तभी दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि कोर्स भी कंप्लीट करना है, ऐसे ही नहीं कूद जाइएगा। हाँ, अगर ये ज़रूर है कि अगर आप यूपी पीसीएस की या फिर यूपीएससी की या फिर स्टेट पीसीएस की या फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की अगर तैयारी कर चुके हैं तब आप यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं, लेकिन ये टेस्ट उसी दिन होगा, ठीक है। एक होगा चौदह, सोलह, अठारह, बाईस सितंबर को, फिर दो अक्टूबर, आठ अक्टूबर, चौदह अक्टूबर, नौ, उन्नीस अक्टूबर, बाईस और चौबीस। ये दस टेस्ट का हम कमिटमेंट कर रहे हैं अपनी तरफ से, इतने मिनिमम देंगे, हालांकि इससे ज़्यादा ही देंगे, ठीक है। ये आपको पता है study for civil services जितना कमिटेड करता है उससे ज़्यादा ही देता है। lower pcs में भी हमने जितने टेस्ट कहे थे उससे डबल से भी ज़्यादा दिए और उससे डबल से भी ज़्यादा दिन हमने एक ग्रुप को जो है एक डेढ़ साल चलाया था, तो लगातार हमने आपको अभी तक अपडेट दिए थे, ठीक है, इसीलिए लगातार लोगों का सिलेक्शन हुआ है इसमें। तो ये तो हो गया दस टेस्ट जो हम कमिटमेंट कर रहे हैं कि एटलीस्ट इतना देंगे, प्लस वीकली आपको hindi का टेस्ट मिलेगा और रीजनिंग और मैथ्स का मिलेगा, सारे डाउट डिस्कशन क्लियर कर दिए जाएंगे। एक चीज़ और है, कुछ और सरप्राइज टेस्ट भी होंगे, उसके लिए भी तैयार रहिएगा। कुछ और जो है मान लीजिए फैक्चुअल टेस्ट है, जैसे जो कि ज़रूरी है, डेटा सेंसस का हो गया, अर्बनाइजेशन का हो गया, लाइव स्टॉक का हो गया, टाइगर सेंसस का हो गया, से दिया जाएगा, वो इसके साथ फ्री रहेगा। मतलब काफ़ी सारे टेस्ट रहेंगे, बहुत प्रैक्टिस हो जाएगी, खूब तैयारी हो जाएगी। पूरा ये ग्रुप ही ज्वाइन कर लो अगर आपके लिए फाइनेंशियली फीसिबल है, सब कुछ इसी में करा देंगे। पूरा mains का जो 200 नंबर की है ऑफिशियल पेपर, उसकी बस हमने यहाँ पे कमिटमेंट ले रहे हैं बस, ठीक है। mains में क्या क्या आता है भैया, एक पहला पेपर होता है, एक दूसरा पेपर होता है। पहले पेपर में रीजनिंग आती है 25 क्वेश्चन, इसमें क्या कर सकते हो आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना फायदा होगा, ठीक। प्रैक्टिस ही यहाँ पे करी जा सकती है और कुछ नहीं हो सकता है, ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिए। अभी लास्ट में फिर एक बार ऑफिशियल वाला, ऑफिशियली चलिए खोल लेते हैं, ऑफिशियल के हिसाब से करते हैं काम। देखिए ये ऑफिशियल syllabus है, ये हमने यहाँ पे आपके लिए ओपन किया है। ये ये है योजना परीक्षा पैटर्न, ठीक है। सौ क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर वन में, सौ क्वेश्चन आएंगे पेपर टू में, ठीक है। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे मैंने गलत बोल दी, रीजनिंग के तो पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, लेकिन यहाँ पे मैथ के previous year question के हिसाब से अगर आप देखेंगे।
रहे हो कितना बात है, पच्चीस और सैंतीस कितना हो गया ये, ये टोटल हो गया बासठ। बासठ क्वेश्चन दो सौ में से सिर्फ और सिर्फ मैथ्स और रीजनिंग के आएंगे। आप बात समझ रहे हो कि नहीं? इतना हल्के में मत लेना, लगातार प्रैक्टिस करना। लगातार जो हम वीकली टेस्ट अपने करेंगे वो हम आपको अपडेट करेंगे playlist में। आप लोग भी प्रैक्टिस करते रहिएगा जो लोग पेड ग्रुप में नहीं है, ठीक है। अगर study for civil services के साथ है, पूरे वीडियो फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे। आप उनका पूरा लाभ लीजिए और सिलेक्ट होकर दिखाइए। ज़्यादातर सिलेक्शन हमारे जो है फ्री के जितने भी सब्सक्राइबर हैं, जो लोग पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन कर सकते हैं, उन, वो उन्हीं का होता है। बस हाँ, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, लगातार आपको अपडेट रखना पड़ेगा, ठीक। अब ये देखिए, रीजनिंग 25 क्वेश्चन आते हैं 50 नंबर की, तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी सिर्फ। सामान्य ज्ञान 75 क्वेश्चन आते हैं 150 नंबर के, ये हो गया सौ, सौ क्वेश्चन का पेपर और डेढ़ घंटा है यहाँ पे, ठीक है, 200 नंबर का है ये, ठीक है, 100 क्वेश्चन 200 नंबर। पेपर टू में आपका विज्ञान और गणित, ये आता है 38 क्वेश्चन और ये आते हैं 37 क्वेश्चन, ठीक। तो यानी कि विज्ञान आपका हो गया 38 क्वेश्चन का और अंक गणित हो गया आपका 75। अंक गणित में सिर्फ प्रैक्टिस करके आप यहाँ पे सिलेक्शन ले सकते हैं। 75 क्वेश्चन ये हो गए। सामान्य हिंदी आती है 25 क्वेश्चन, यानी कि ये आपका यह हो गया 50 नंबर का, डेढ़ घंटा ये तो 3 घंटे का टोटल पेपर है भैया जी और बहनी जी, और 3 घंटे में आपको टोटल मिला के 200 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। रीजनिंग और मैथ्स को अलग अलग बांटा गया है ताकि आप लोग यहाँ पे ठीक से कर सको। पेपर करना कैसे है ये समझिए, डेढ़ घंटे का पेपर इधर है, डेढ़ घंटे का इधर है। प्रैक्टिस जब आपको ग्रुप में दिया जाएगा पेपर तो आप उसी हिसाब से, आपको हम सिर्फ ग्रुप में 2 घंटे का टाइम सजेस्ट करेंगे कि 2 घंटे में आप करिए, तभी आप एग्जाम में 3 घंटे का कर पाएंगे। वीकली जो है उसका भी टाइम आपको बताया जाएगा। 25 क्वेश्चन रीजनिंग मैथ्स के होते हैं, वो आपको मैक्सिमम जो है 10 15 20 मिनट में करने पड़ेंगे, ठीक है। अच्छा यहाँ समझिए, तो आपको क्या करना है, 1 घंटा 30 मिनट में करीबन 30 से लेके 40-45 मिनट तक में आपको जीएस पूरी करनी है, जीके मतलब, और उसके बाद फिर पूरा फोकस करना है रीजनिंग में, क्योंकि रीजनिंग में कई सारे क्वेश्चनों में दिमाग लगाना पड़ता है, सोचना पड़ता है, सॉल्व करना पड़ता है। लेकिन जो जीके में जो आता है वो आता है, और जो नहीं आता है वो ना आता है, ठीक है। तो इसलिए सिर्फ आपको यहाँ पे फोकस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम रीजनिंग को देना है। दूसरे वाले पेपर में 100 क्वेश्चन आते हैं, आपको यहाँ पे क्या करना है भैया, हिंदी वाले में सबसे पहले बढ़िया कर लो, साइंस के 38 में से जितने आते हैं वो कर लो। 37 क्वेश्चन के लिए आपको कम से कम आधा टाइम जरूर बचा के रखना चाहिए, 1 घंटा तक बचा के रखना चाहिए। 100 क्वेश्चन है, 100 में 25 और आपके 38 कितने हो गए, 63 क्वेश्चन हो गए। 63 क्वेश्चन आराम से आधे घंटे में किए जा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर जो आता है जीएस में या फिर ये आपका साइंस और हिंदी में वो आता है, हिंदी में क्या दिमाग लगाओगे, ठीक है, तो हिंदी में और ना दिमाग लग सकता है ना साइंस में, इसीलिए दोनों सेक्शन में अलग-अलग बांट के रखा गया है रीजनिंग मैथ को एक साथ नहीं रखा गया कि आपको जो है थोड़ी सी यहाँ पे सहूलियत भी रहे। और ये बहुत अच्छा पैटर्न है जो भी बनाया है, जिसने भी बनाया है ये।
ताकि आपको रीजनिंग और मैथ्स के लिए स्ट्रेटेजिकली टाइम मिल सके। इस तरह से पेपर को अटेम्प्ट करना है। वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग है, ध्यान रखिएगा। वन फोर्थ में बिल्कुल रिस्क लेने की पॉसिबिलिटी रहती है। अगर आप प्रोबेबिलिटी देखेंगे तो काफ़ी कम है। आप ये समझिए कि मान लीजिए आपने अगर दस क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, दस क्वेश्चन अगर आपने अटेम्प्ट किए और मान लीजिए अगर इन एनी केस के आपका बहुत ही ज़्यादा जो है लक खराब है, तब भी आपके चार क्वेश्चन सही हो गए और छः गलत हो गए, तो आपका कितना डेढ़ जो है क्वेश्चन काट दिए जाएंगे, तब भी चार सही हुए, यानी कि ढाई के फ़ायदे में रहेंगे आप। मान लीजिए और जो है ख़राब है केस, ठीक है, मान लीजिए आपके सिर्फ दो क्वेश्चन सही हुए, आठ गलत हो गए, तो आठ गलत मतलब दो क्वेश्चन काट दिए गए और दो आपके सही हुए, तो कुल मिला के कुछ नहीं। दसों गलत होगा तो बात अलग है, फिर तो ढाई के ढाई आपके क्वेश्चन काट दिए जाएंगे। चार क्वेश्चन गलत होने पे एक सवाल काट दिया जाएगा। इस हिसाब से करना है। ये मैंने कुछ अपनी strategy यहाँ पे बताई है आपको, इस तरह से करना है। तो जो भी test series आप हमारी भी लगाएंगे, चाहे आप पेड ग्रुप के मेंबर हो या ना हो, इसी तरह से टाइम लगा के, टाइमर लगा के, स्टॉप वॉच लगा के करना है, ठीक है। अब इसमें देखिए एक एक देख लेते हैं भैया रीजनिंग के लिए क्या है। कोई भी प्रैक्टिस बुक उठा लो, आर एस अग्रवाल की उठा लो, किरण पब्लिकेशन की, और previous year के यूपी ट्रिपल एस सी के जो पेपर है वो उठा के आप सॉल्व कर डालो। हम सब कराएंगे, हमने सब playlist दी हुई है, ग्रुप में सब होगा, पेड ग्रुप में सब होगा। साइंस के लिए देख लीजिए, ये सारी चीज़ें हैं। कंप्यूटर के लिए सिर्फ हमारा पापा वीडियो प्लस उसकी pdf पढ़िए, उसमें से हो जाएगा। उत्तर प्रदेश जीके के लिए सिर्फ हमारा पापा वीडियो और यूपी की जीके की pdf प्लस करंट अफेयर सब ग्रुप में दिया जाएगा, हो जाएगा। इन दोनों पे थोड़ा बहुत मटेरियल हम दे देंगे, ज़्यादा इसमें क्वेश्चन आते नहीं है हालांकि। तो जो भी बेसिक वाला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्योंकि आते हैं पूरे, अब ऑब्जेक्टिव के लिए इसमें जो है जैसे अंतर्वैयक्तिक क्षमता, ये सब वाले में जो है ये आपको मटेरियल दे दिया जाएगा, ठीक है। उतना दे देंगे कि आप आराम से lower pcs में कर लोगे। इतिहास के लिए सिर्फ हमारी pdf पढ़नी है प्लस पापा वीडियो देखने हैं। जो पापा वीडियो playlist में जुड़े हैं वही देखने हैं बस, अलग से यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ इसीलिए मैं। इसके भूगोल के लिए, पॉलिटी के लिए, आपके जो है इकोनॉमी के लिए, इन सब के लिए पापा वीडियो जोड़ दिए गए हैं ऑलरेडी, आप उतना देखिए। इकोनॉमी में तो ज़्यादातर आपका करंट अफेयर का अपडेट रहता है, लेटेस्ट फैक्ट रहते हैं। तो भैया इसमें आपको क्या है, एक बजट का पापा वीडियो है, उसमें यूपी का बजट है, आपका इंडिया का बजट है और इकोनॉमिक सर्वे के मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये देखना है, फैक्चुअल चीज़ें हैं। बाकी मिनरल का डेटा, एग्रीकल्चर का डेटा, ये सब मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी जो टॉप ट्रेडिंग कंट्री कौन कौन सी है इंडिया की, इंडिया किसके साथ सबसे ज़्यादा ट्रेड करता है, सबसे ज़्यादा इंपोर्ट किसको करता है, एक्सपोर्ट किसको करता है, फॉरेक्स कितना है, ये सारी चीज़ें बजट में डिस्कस करी गई हैं playlist में।
करंट अफेयर के लिए स्टडी फॉर civil services के अलावा कोई भी करंट अफेयर मत फॉलो करिएगा। जितना हम दे रहे हैं, चाहे पेड हो चाहे फ्री वीडियो हो, बस उतना पढ़ना है बस। कृषि के लिए हम आपको देते रहेंगे, एक कृषि का पापा वीडियो वो मैं जोड़ दूंगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं। playlist अपडेट कर दी है, आप देखिए आराम से। सेकंड वाले पेपर में भैया क्या है, और इसमें अच्छा हाँ बुक की बात करें अगर, तो बुक क्या है भैया, आप कंप्यूटर जीके के लिए देखिए, अगर कोई बुक लेने जाएंगे, एक सिर्फ एक टॉपिक के लिए पूरी बुक खरीदना कहाँ तक जो है समझदारी है, आप ही समझ लीजिए, वरना लूसेंट की आती है, यूपी जीके की भी परीक्षावाणी की आती है, लूसेंट की भी आती है, ठीक है। अंतर्वैयक्तिक क्षमता और इनके लिए कोई बुक मुझे नहीं लगता है कि आती भी होगी, और अगर आती भी है तो जरा जरा से पॉइंट के लिए इतना सारा, क्योंकि पचहत्तर क्वेश्चन आने जीके से सिर्फ, ठीक है। ज़्यादातर क्वेश्चन हिस्ट्री, हिस्ट्री और करंट अफेयर से आते हैं, हिस्ट्री करंट अफेयर और यूपी जीके सबसे बड़ा पोर्शन यही होता है इसमें, ये मैंने देखा है जो previous year question है उनके हिसाब से, ठीक। हिस्ट्री के लिए अगर आप जो है हमारे साथ हमारा जो है वन लाइनर वाला पापा वीडियो देख लीजिए, काफ़ी है। अगर बुक ही लेनी है तो आप जो है कोई भी ले सकते हैं, इसमें S K S N Pandey, S K Pandey ले सकते हैं, एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न तीनों की फैक्चुअल के हिसाब से काफ़ी ठीक रहेगी बुक वो, ठीक। हाँ लूसेंट वाली भी आती है, लूसेंट में पूरा जो जीके दिया हुआ है, बस उसमें समस्या यही है कि आजकल जो यूपी ट्रिपल एस सी है वो भी अपना पैटर्न बदल रहा है। आपने देखा होगा अगर पिछले सालों में आप 2019 में 2018 में जो पेपर देखे हो तो ये नहीं कि अब बिल्कुल लुल्ल पेपर आता है, अब हलवा पेपर नहीं आता है। कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया है, सारे जितने भी एग्ज़ाम कराने वाली संस्थाएं हैं वो भी अपने आप को अपडेट कर रहे हैं, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे जो है आपको रिस्क लेंगे अगर आपने सिर्फ लूसेंट पढ़ी, इसलिए आपको यहाँ पे कम से कम हमारे पापा वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा वन लाइनर वाले, ठीक है। इसके साथ साथ आप घटना चक्र की प्रैक्टिस करने के लिए ले सकते हैं, वरना हमारी test series काफ़ी है, ठीक है। हमने जो test series हम बनाते हैं, हम खुद भूगोल के लिए भी आपको एक बरनवाल का पापा वीडियो दिया है। अगर आप देखिए सिर्फ lower pcs की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप उसको देख लीजिए, तो फिर मतलब रिस्क क्यों लो, ठीक। और अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी की, उसी में सब कवर हो जाएगा भूगोल के लिए, इतना काफ़ी है। वन लाइनर का जो है आपका ज्योग्राफी का वो आपको अलग से दिया गया है, वो आप उसमें देख लीजिएगा। पॉलिटी के लिए ज़्यादातर लिस्टिंग आती है, किसने किसको ओथ दिलाई, किसने किसको रिज़ाइन किया, कौन कौन से आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से अमेंडमेंट हैं, ये सारी चीज़ें आती हैं। फंडामेंटल राइट कौन कौन से हैं, किस आर्टिकल में डिफाइंड है, फंडामेंटल ड्यूटी किस में है, डीपीएस में किस, एसपी किसमें है, कौन कौन सी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, ये सारी चीज़ें संविधान की जो बातें हैं वही सब यहाँ पे लिखा हुआ है। प्लस लेटेस्ट जो कुछ थोड़ा बहुत है, सिर्फ आप हमारा एक पापा वीडियो देखिएगा, और प्लस एक और इसमें पॉलिटी का आएगा, काफ़ी दिन से पेंडिंग है, वो देख लीजिएगा।
इकोनॉमी के लिए मैंने आपको बताया, लेटेस्ट अपडेट होता है, ज़्यादातर करंट अफेयर से रिलेटेड रहता है। आपको इकोनॉमी का पापा वीडियो मैंने दिया था करीबन छः सात महीने पहले, अब ये वक्त आ चुका है कि उसको फिर से दिया जाए, क्योंकि लेटेस्ट मिनरल का, लेटेस्ट एग्रीकल्चर का, रोड वाला हो गया, आपका जो पावर वाइज किसमें कौन नंबर वन पे है, ये सारा डेटा थोड़ा थोड़ा अपडेट हो चुका है, सबको अपडेट करके मैं दूंगा। एक पापा वीडियो दूंगा, पेड ग्रुप में उसकी pdf मिल जाएगी। करंट अफेयर के लिए सिर्फ आप study for civil services follow करिए। अगर जो है किसी और को और देखनी है तो इसमें मैं सजेशन नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि इसमें बेटर अल्टरनेटिव है ही नहीं। इकोनॉमी के लिए आप कोई भी प्रतियोगिता दर्पण की वो मैगजीन ले सकते हैं इकोनॉमिक अपडेट के लिए। कृषि के लिए आप परीक्षा वाणी के ले सकते हैं, लेकिन चार सौ साढ़े चार सौ पन्ने की बुक है। ज़रा सी जानकारी के लिए इतनी बुक पढ़ना अगर आपको लगता है कि ये मतलब समझदारी वाली बात है तो बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं। मतलब पिक एंड चूज़ करना है, हमारे साथ रहेंगे तो ये सब कुछ उतना ही मिलेगा जितना आपको चाहिए ज़रूरत। एग्ज़ाम में क्या पढ़ना है ज़्यादा ज़रूरत है, क्या नहीं पढ़ना है, तो इस पर ज़्यादा हमने फोकस किया है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐसे लोगों से दूर रहिए। सामान्य विज्ञान के लिए लूसेंट कर सकते हैं, लेकिन साइंस का थोड़ा और देख लीजिएगा। एनसीईआरटी के जो फैक्चुअल पोर्शन है, थर्टी एट क्वेश्चन आते हैं, कोई कम नहीं है, ठीक। previous year question भी लगाए जा सकते हैं, और इसके लिए मैंने आपको यही वाली चीज़ें हैं। जो बाकी गणित के लिए आप प्रैक्टिस कर लीजिए, आर एस अग्रवाल, किरण पब्लिकेशन, कोई भी बुक ले लीजिए। हिंदी के लिए आपकी आदित्य पब्लिकेशन आती है, कई सारी बुक आती हैं, आप उनमें से कोई ले सकते हैं। इस लेकिन हिंदी के लिए youtube में, पूरे youtube में क्या, अगर आप मतलब ये माने कि यूपी ट्रिपल एस सी के एग्ज़ाम के लिए पूरे इंडिया में अगर देखें तो हिंदी में हमसे बढ़िया playlist किसी ने नहीं बनाई है। आप उसको देखिए, उसमें हज़ारों लोग, लाखों लोग जो है उसको फ़ायदा ले चुके हैं, लाखों लोगों ने देखी है, कई लोग, हज़ारों लोग सिलेक्ट हो चुके हैं। आप हिंदी का पापा वीडियो भी देख सकते हैं, या फिर उसको जो टॉपिक यहाँ पे दिए हुए हैं सारे देख सकते हैं। कुछ एक आध चीज़ें यहाँ पे मिसिंग है, वो आपको अपडेट कर दिया जाएगा हिंदी की playlist में। तो lower pcs mains के लिए एक तो lower pcs की playlist फॉलो करनी है और एक हिंदी की क्लासेस फॉलो करनी है, ठीक है। अब अपनी ओरिजिनल पे आ जाते हैं। इसी हिसाब से मैंने आपको बता दिया है सब कुछ, कहाँ क्या करना है, कितनी प्रैक्टिस करनी है, कौन सी बुक पढ़नी है, सब कुछ। अच्छा, एक चीज़ मैंने आपको बताया था कि ये यहाँ पे जो है जैसे पेपर वन पेपर टू ये सब हम डिस्कस कर ही चुके हैं। अब किस में क्या पढ़ना है ये सब आप समझ लीजिए। मैथ्स के लिए, रीजनिंग के लिए प्रैक्टिस करनी है भैया, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना फ़ायदा है। बासठ नंबर यहाँ पे जो है घुसे हुए हैं, दो सौ, दो सौ क्वेश्चन में से बासठ क्वेश्चन यहाँ पे घुसे हुए हैं। अगर आप इसका दो सौ से परसेंट निकालो तो कितना हो गया, इकतीस परसेंट जो पेपर है वो।
पढ़िएगा। बाकी चीज़ों के लिए करंट अफेयर हो गया, चाहे हिंदी हो गया, चाहे साइंस हो गया, सिर्फ हमारी pdf और पापा वीडियो सफिशिएंट है, उतना पढ़ लीजिए, काफ़ी हो जाएगा। ठीक, कंपाइलेशन साइंस के लिए अपडेट वाली, अच्छा हमने सारी कंपाइलेशन अपनी अपडेट कर दी है, जो लोग लेटेस्ट वाले पेड ग्रुप में आएंगे सिर्फ उन्हीं को अपडेटेड मिल सकती है। कोई भी मार्केट में क्लेम कर रहा है कि वो study for civil services के नोट बेच रहा है तो आपसे छल कर रहा है। हम अपनी जो कंपाइलेशन है और नोट्स है, समरी है, test series है, हमेशा अपडेट करते रहते हैं, हमारी पूरी टीम ही है इसीलिए। इसीलिए आपको, आपने देखा होगा मतलब जितना भी जो अपडेटेड वाली चीज़ है वो सिर्फ study for civil services में मिलती है। इवन जब हम अपने अभी जैसे इकोनॉमी का पापा वीडियो निकालेंगे, मिनरल का, एग्रीकल्चर का, तभी देखना सब लोग लाएंगे, ठीक है। कई सारी जो बड़ी बड़ी मैगजीन आती हैं वो भी। खैर ये सब चीज़ें आपको लगेगा बड़ा जो है बड़बत्ती आंकड़ा है, लेकिन यही चीज़ है भैया, जो है सो है। अब इसमें देखिए साइंस में क्या करना है आपको, अगर पेड ग्रुप में है तो सिर्फ कंपाइलेशन वाली पढ़ लीजिए ध्यान से, कुछ एक्स्ट्रा नोट्स अगर मिल सकते हैं अगर ज़रूरत लगी तो वन लाइनर का पापा देख सकते हैं उसके साथ। पॉलिटी मैंने आपको बता दिया, compilation pdf plus playlist. History में आपको बता दिया गया है, आपको यहाँ पे कंपाइलेशन pdf जरूर पढ़नी है हिस्ट्री की, ठीक। और पापा वीडियो देखने हैं जो lower pcs की playlist में रखे हुए हैं, उनकी pdf paid group में दी हुई है, आप वहाँ से ले लीजिएगा। हिस्ट्री एक्चुअली ऐसा सब्जेक्ट है इसमें प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं कि क्वेश्चन कई बार जो है सरल भी आ जाते हैं, कई बार कठिन भी आ जाते हैं। कंपाइलेशन वाली फाइल तो पढ़नी ही पढ़नी है, इसको बहुत जल्दी, अब मतलब बहुत ही ज़्यादा इसको ध्यान से समझ के सारा यहाँ पे लिस्टिंग दी गई है, वो आपको पढ़नी है। ज्योग्राफी के लिए भी आपको कंपाइलेशन पढ़नी है, प्लस पापा वीडियो देखना है और प्लस playlist देखनी है, ठीक है। एनसीईआरटी ज्योग्राफी की देख सकते हैं, बेसिक से तैयारी कर रहे हैं क्योंकि lower pcs का अनाउंसमेंट नहीं किया है, लेकिन मैं ये प्लान कर रहा हूँ कि मैं आपको यहाँ पे ज़रूर दूंगा, लेकिन वो, वो कमिटमेंट में नहीं है। अगर टाइम मिला तो यहाँ पे इन सब का दिया जाएगा अलग से भी। वैसे भी मैंने बोला है सरप्राइज टेस्ट आपको मिलेंगे। कंपाइलेशन इन्वायरमेंट के लिए सिर्फ हमारी pdf, कंप्यूटर के लिए सिर्फ pdf plus MCQ plus practice, UP special के लिए सिर्फ pdf plus पापा वीडियो। इकोनॉमी मैंने आपको बता दिया, सब आपको अपडेटेड मिलेगा सब कुछ। अभी तो वैसे देखिए एग्रीकल्चर और मिनरल में ज़्यादा डेट अपडेटा नहीं है, तीन चार चीज़ें अपडेट है बस, लेकिन मैं फिर भी इसको फिर से बना के दूंगा। अभी आपको इन सब की pdf मिल जाएगी, जो भी अपडेट है आगे देते रहेंगे। करंट सिर्फ हमारा, एग्रीकल्चर सिर्फ हमारा। कुछ इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखिए, डेली सब्जेक्ट बदल बदल के पढ़ने हैं। अगर डेली तीन से चार घंटे पढ़ रहे हैं, एक ही सब्जेक्ट मत पढ़िए, आधा आधा घंटा एक एक घंटा ऐसे करके पढ़िए आप। एक टेंटेटिव शेड्यूल दिया है मैंने यहाँ पे, वर्किंग लोग अपने हिसाब से उसको एडजस्ट करिए, क्योंकि किसी की दिन में नौकरी है, किसी की रात में है, किसी की शाम को है। इस जब आपको टाइम मिले तब पढ़िए, लेकिन पढ़िए ज़रूर। हम आपको गाइड कर सकते हैं, हम नोट दे सकते हैं, हम ऐसी चीज़ें आपको नोट्स यहाँ पे दे सकते हैं जिससे आप पूरा सिलेक्ट हो जाएं। हम आपके लिए टेस्ट करवा सकते हैं, लेकिन करोगे अगर आप नहीं तो फिर क्या कर पाएंगे हम। तो भैया पढ़ना तो पड़ेगा आपको खुद।
तीन से चार घंटे डेली पढ़ना है, रीजनिंग मैथ्स की वीकली टेस्ट लगानी ही लगानी है, पार्टिसिपेट करना ही करना है, जो डाउट्स हैं लगातार पूछने हैं, इन सब पे वीडियो फ्री आते रहेंगे। पचास क्वेश्चन है, सॉरी पचास नहीं है यहाँ पे, बासठ एक गलत लिखा हुआ है, ये जो है थर्टी वन परसेंट syllabus है, ध्यान रखिएगा। ये साइंस में अगर आप देखेंगे, सॉरी सब्जेक्ट प्रेफरेंस अगर आप देखेंगे कैसे दिया जाए, पहली बात तो रीजनिंग मैथ्स की प्रैक्टिस करनी है, बासठ नंबर तो वहाँ रखे हुए हैं, इकतीस परसेंट तो syllabus वही है भैया, उसको प्रैक्टिस प्लीज़ कर लेना, प्लीज़ कर लेना, प्लीज़ कर लेना, ठीक है। उसके बाद साइंस अड़तीस क्वेश्चन आते हैं, यहाँ गलत लिख गया है ये, अड़तीस क्वेश्चन है, मतलब आप समझ लीजिए पूरा जीके आता है पचहत्तर नंबर का और सिर्फ साइंस आती है अड़तीस। तो भैया साइंस को ध्यान से पढ़ो, एनसीईआरटी सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक बड़े पापा वीडियो देख लेना, और वन लाइनर का जो हमारा लेटेस्ट कंपाइलेशन अपडेटेड वाला है वो pdf पढ़ लेना, प्लस उसका वीडियो भी पड़ा हुआ है इंग्लिश हिंदी में अलग अलग, वन लाइनर पापा वीडियो पड़ा हुआ है उसको देख लीजिए। हिंदी के लिए पच्चीस क्वेश्चन आपको बता दिया, सारा नोट जो ग्रुप में देंगे प्लस पापा वीडियो प्लस जो लोग पेड ग्रुप के मेंबर नहीं वो सिर्फ playlist वाला देख लीजिए, ठीक है। हिंदी की एक अलग से playlist है, उसमें सारे टॉपिक वाइज दिए हुए हैं। करंट अफेयर सिर्फ हमारी वीडियो, वीडियो से या फिर pdf से, कंप्यूटर सिर्फ pdf से हो जाएगा, पापा वीडियो दिया हुआ है, इसका हिस्ट्री दिया हुआ है, इकोनॉमी का देंगे, एग्रीकल्चर दे दिया है, polity factual, geography factual, UPG के। जो लोग पेड ग्रुप में हैं उनको कहीं से भी कोई भी चीज़ बाहर से खरीदने की ज़रूरत नहीं है, जितना पेड ग्रुप में नोट दिया गया है बस उतना पढ़ना है, बस जो प्रैक्टिस कराई जा रही है जितना भी सब कर रहे हैं बस उतना वो पढ़ना है आपको, कोई बुक कोई कुछ नहीं खरीदना है। वीकली strategy आपको यहाँ पे हमारे एडुकेटर जो टीम है वो देते रहेंगे, कुछ टेस्ट सरप्राइज मिलते रहेंगे भैया। साइंस के और जीके पे ज़्यादा फोकस रहेगा, ध्यान रखिएगा। ये एक टेंटेटिव शेड्यूल है तीन से चार घंटे का, आप चाहें तो इसको फॉलो कर सकते हैं, वरना आप अपने हिसाब से अपनी strategy बनाने के लिए स्वतंत्र हैं। और क्योंकि सबके लिए ये नहीं डिसाइड हो सकता है कि भैया कोई छः से सात पढ़ो या सात से आठ, ऐसा नहीं हो सकता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे एक टेंटेटिव टाइम लिख दिया है कि आप अगर डेली जेंट बन के करेंगे, मतलब डेली तीन चार घंटे पढ़िए। देखिए दो तरीके हैं, या तो आप डेली तीन से चार घंटे पढ़ें और या फिर आप एग्ज़ाम के चार पाँच दिन पहले एकदम पगला जाएँ। तो भैया ये वाला ज़्यादा तरीका है, डेली थोड़ा थोड़ा खाओ, एक साथ खाओगे तो बदहजमी हो जाएगी। इसीलिए साइंस में आपको डेली तीस मिनट देने ही देने हैं कम से कम, ठीक है। यहाँ पे आपको थर्टी एट क्वेश्चन है, उन्नीस परसेंट साइंस है, ध्यान रखिएगा। रीजनिंग मैथ मैंने बताया थर्टी वन परसेंट है, डेली प्रैक्टिस करो, वीकली आपको प्रैक्टिस करो, जो ना है सब पूछो, सारे कॉन्सेप्ट बताए जाएंगे। इसका पापा वीडियो फ्री रहेगा, रीजनिंग मैथ का अलग अलग। आपको डेली करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ मंथली कर लेना, प्लस कुछ टेस्ट हो जाएंगे करंट अफेयर के, वो आपको दे दिए जाएंगे। पॉलिटी के लिए सिर्फ playlist आपको करनी है और प्लस pdf plus listing जो दूंगा मैं वो बीस मिनट के आसपास करनी है डेली। हिंदी डेली बीस मिनट पढ़नी है, साइंस आपको तीस मिनट, रीजनिंग मैथ डेली तीस मिनट प्रैक्टिस करनी है।
और फिर उसके बाद हिस्ट्री थोड़ी इंपॉर्टेंट है, तीस मिनट करनी है डेली, जो pdf बताई है प्लस जो पीडीओज है, एक तो कंपाइलेशन और प्लस कुछ समरी pdf है, करनी पड़ेंगी आपको। प्रैक्टिस करने के लिए आपको हम अच्छे खासे क्वेश्चन दे देंगे, हज़ार क्वेश्चन यहाँ पे हिस्ट्री के देंगे, पाँच सौ क्वेश्चन पॉलिटी के भी दे देंगे, करंट अफेयर के भी खूब क्वेश्चन देंगे, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हिंदी की तो क्विज ही हर महीने हर हफ्ते करा रहे हैं, टेंशन क्यों ले रहे हो। ज्योग्राफी के भी काफ़ी क्वेश्चन है हमारे पास, महेश बर्नवाल के जो फैक्चुअल क्वेश्चन है वो आपको दे दिए जाएंगे यहाँ पे, और इसमें सिर्फ आपको वो समरी और प्लस कंपाइलेशन और क्वेश्चन देखना है। उसके बाद इकोनॉमी में सिर्फ फैक्चुअल चीज़ें हैं, सब अपडेट मिलता रहेगा। बाकी मिसलेनियस और जो चीज़ें बाकी हैं वो सब ग्रुप में मिलती रहेगी स्पेशल pdf के फॉर्म में। Discussion group all time on है, आप जब चाहें पूछिए, जब जिससे जो भी चीज़ें पढ़ने से रिलेटेड आपको लगती है आप पूछिए। पर्सनली कोई डाउट है, ये मेरा नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight, इस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं। सॉरी कॉल नहीं कर सकते हैं, इस पर सिर्फ व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक। इस तरह से अगर किसी को पेड ग्रुप ज्वाइन करना है हमारा तो ये दो नंबर हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं, eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine. अब कोई भी बाकी जो चीज़ें हैं, एक पेड ग्रुप वालों को देखिए दो वीडियो देखने पड़ते हैं, एक ये वाला हो गया strategy video और दूसरा पेड ग्रुप में मटेरियल कैसे देखें। ये दोनों वीडियो के बाद फिर भी अगर कोई आपको यहाँ पर डाउट लगे तो भैया प्लीज़ डिस्कशन ग्रुप खुला है, पूछ लेना। डिस्कशन ग्रुप में कोई भी बदतमीजी एक दूसरे से नहीं करेगा, कोई इंडिविजुअल चैटिंग नहीं होगी, कोई भी स्टूडेंट आपस में किसी दूसरे का जो है नंबर लेके उससे बात नहीं करेंगे। अगर ऐसा किया तो लीगल कार्रवाई हो सकती है, हमारा मटेरियल अगर लीक किया लीगल कार्रवाई हो जाएगी। और बाकी अगर कोई भी ऐसी चीज़ें की जो स्टडी रिलेटेड नहीं है, आप हमारे साथ सिर्फ स्टडी रिलेटेड नाता रखिए, यहाँ पे सिर्फ आप सिलेक्शन लीजिए और आगे बढ़िए, ज़िंदगी में तरक्की करिए, ठीक है, और हमारा नाम रोशन करिए। जो इतना हम मेहनत करते हैं उसको आगे बढ़ाइए बस। बाकी किसी और पर्पज़ के लिए आ रहे हैं तो आपका पर्पज़ जो है ज़रूर यहाँ पे पूरा नहीं होने देंगे, ठीक है। लेकिन सिर्फ सिलेक्शन के पर्पज़ से आ रहे हैं तो बिल्कुल पूरे दिन रात आपके साथ लग के काम करेंगे, सब कुछ गाइड करेंगे, पढ़ना आपको है, सब कुछ हम आपको देंगे, ठीक है। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। कोई और कमेंट हो, कोई सजेशन हो तो प्लीज़ बताइएगा।